हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमा और आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही कम घी तेल में बना एक सुपर हेल्दी टेस्टी पराठे की रेसिपी, जो कि है mughlai paratha. फ्रेंड्स, इसे हमने बहुत सारी सब्जियों से बनाया है, तो ये टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है। अगर आपके बच्चे भी सब्जियाँ खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप उन्हें इस तरह से खिलाएँ तो बच्चे सब्जियाँ भी खाएँगे और ये healthy paratha आपका मिनटों में चट हो जाएगा। इतना टेस्टी और इतना शानदार होता है इसका टेस्ट। आप चाहें तो इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो ये mughlai paratha बनाने के लिए सबसे पहले हम इसके लिए आटा लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कप गेहूं का आटा और एक कप मैंने मैदा लिया है। आप चाहें तो दो कप गेहूं का आटा ले सकते हैं या फिर पूरा मैदा भी ले सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आधा चम्मच नमक डाल देंगे, आधा चम्मच चीनी डाल देंगे और दो छोटी चम्मच हम इसमें रिफाइंड तेल डाल देंगे मोइन लगाने के लिए। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे आटे में मोइन लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह तेल को हम पूरे आटे और मैदा में अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसका एक सॉफ्ट आटा लगाना है। जैसे हम घर में रेगुलर रोटी या फिर पराठा बनाने के लिए आटा लगाते हैं ना, सेम उसी तरह से हमें इसका एक सेमी सॉफ्ट टाइप का आटा लगा लेना है। तो यहाँ पे ये आटा हमारा लग के रेडी हो गया है। ऊपर से इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा देंगे और इसको ऑयल से इस तरह से ग्रीस कर लेंगे और थोड़ा तेल लगा के इसको फिर से मसल के चिकना कर लेंगे। ये आटा हमारा लग के तैयार हो गया है। दस से पंद्रह मिनट के लिए इसे ढक देंगे और जब तक हम अपनी इसके लिए स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। तो स्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी ली है एक कप की जितनी बारीक कटी हुई, बीन्स ली है एक कप की जितनी बारीक कटी हुई, एक शिमला मिर्च जिसको बारीक काट लिया है, दो गाजर ली है जिसको बारीक काटा है और यहाँ पे मैंने हरे पत्ते वाला प्याज लिया है जिस, जिसका ये सफ़ेद पार्ट है और तीन मैंने उबले हुए आलू लिए हुए हैं। ये हरे वाले पत्ते का हरा हिस्सा है जिसको बारीक काट के लिया है मैंने। चार पाँच हरी मिर्चें बारीक काट के लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा चार पाँच कर लिया लहसुन की क्रश करके रखी हुई है मैंने और सौ ग्राम मैंने यहाँ पे पनीर लिया हुआ है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो अगर इनमें से कोई चीज़ आपको नहीं पसंद है तो स्किप भी कर सकते हैं या फिर कम ज़्यादा आप अपनी इच्छा के अनुसार कर सकते हैं। और ये जो उबले हुए आलू हैं इसको हम मैश कर लेंगे और पनीर को हम कद्दूकस कर लेंगे या फिर बिल्कुल बारीक बारीक छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अब गैस पे कढ़ाई या फिर पैन चढ़ा देंगे। गैस की फ्लेम को ऑन करके इसमें दो बड़े चम्मच के जितना तेल डाल देंगे। ध्यान रहे कि तेल आपको इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। जब तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा तो इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, चार पाँच हरी मिर्चें मैंने बारीक काट के ली हैं ये डाल देंगे। एक इंच अदरक का टुकड़ा और तीन चार लहसुन की कलियों को मैंने क्रश करके लिया है वो भी इसमें डाल देंगे। अब दो मिनट के लिए हम इन सारी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे जब तक ये सारी चीज़ें अच्छे से भुन नहीं जाती हैं। उसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। मैंने यहाँ पे हरा प्याज लिया है फ्रेंड्स, आप चाहें तो रेगुलर प्याज भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें बीन्स डाल देंगे क्योंकि बीन्स को गलने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन ध्यान रहे कि आपको बीन्स को एकदम बारीक बारीक काटना है जिससे कि वो जल्दी से गल जाएगी। तो प्याज और बीन्स को भी हम थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे जब तक ये दोनों चीज़ें हल्की सी गल नहीं जाती हैं।
जब प्याज और बीन्स हल्की सी गल जाएँगी तब हम इसमें गाजर मिला देंगे, क्योंकि गाजर भी एक ऐसी सब्ज़ी है जिसे गलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो जिन सब्जियों को गलने में ज़्यादा टाइम लगता है उनको हम पहले फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे गाजर, बीन्स और प्याज को हम तब तक फ्राई कर लेंगे जब तक ये सारी सब्जियाँ हल्की सी गलनी शुरू नहीं हो जाती हैं। यहाँ पे गाजर अब हल्की सी हमें गली हुई दिखाई दे रही है तो इसमें ऐड कर देंगे पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, इसलिए पत्ता गोभी हम बाद में डालेंगे। पत्ता गोभी को भी इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे और दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे जब तक कि पत्ता गोभी हल्की सी गलनी शुरू नहीं हो जाती है। पत्ता गोभी गल जाएगी, उसके बाद हम इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे। शिमला मिर्च हमें सबसे लास्ट में डालनी है क्योंकि शिमला मिर्च को हमें बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है और शिमला मिर्च बहुत जल्दी गल भी जाती है। तो शिमला मिर्च डालने के बाद सारी सब्जियों को फिर से हम फ्राई करेंगे जब तक सारी सब्जियाँ हल्की हल्की सी गलनी शुरू नहीं हो जाती हैं। यहाँ पे हम कुछ मसाले ऐड कर देंगे, तो नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है मैंने, एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च डाली है, एक से डेढ़ चम्मच धनिया जीरा का पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच मैं यहाँ पे चाट का मसाला डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। अभी हमने नमक डाला है तो सब्जियों में थोड़ा सा अपना मॉइस्चर रिलीज़ होगा, तो फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे तब तक फ्राई कर लेंगे जब तक सारी सब्जियाँ अच्छे से गल नहीं जाती हैं। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए आलू और कद्दूकस किया हुआ पनीर डाल देंगे इसमें। उबले हुए आलूओं को भी मैंने कद्दूकस करके लिया है और पनीर को भी मैंने यहाँ पे कद्दूकस करके यूज़ किया है।
अब इन
सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे, फ्लेम को मीडियम रख देंगे। मीडियम फ्लेम पे हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स भी करते जाएंगे और आलू और पनीर को भी इन सारी चीज़ों के साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे। दो तीन मिनट में ही ये सारा प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाएगा, आलू अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और भुन भी जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ही हमारी स्टफिंग बनके तैयार हो गई है। ऊपर से आप चाहें तो हरे धनिए की पत्ती डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास आज ये हरे पत्ते वाला प्याज है तो उसी का हरा हिस्सा मैं यहाँ पे बारीक काट के डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर देंगे एक बार और आप देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं, आलू अच्छे से फ्राई हो गए हैं और हमने जितनी भी सब्जियाँ इसमें डाली हैं ना सब अच्छे से गल भी चुकी हैं। तो बस इसी स्टेज पे हम गैस की फ्लेम को अब बंद कर देंगे और इसे हम एक दूसरे बर्तन में खाली कर लेंगे, जिससे कि जो स्टफिंग है ना वो जल्दी से ठंडी हो जाएगी। हमें स्टफिंग को ठंडा करना है, गरम-गरम इसे परांठों में नहीं भरेंगे। यहाँ पे इस आटे को रखे हुए भी अच्छा खासा टाइम हो गया है। एक बार फिर से इसको मसल के हम चिकना कर लेंगे। जितना अच्छा चिकना आपका ये आटा लगा हुआ होगा उतना ही अच्छे आपके पराठे बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बार इसको अच्छे से मसल के चिकना कर लिया है। अब हम इसकी बराबर साइज़ की लोइयाँ तोड़ लेंगे। तो इसको इस तरह से रोल कर लेंगे। आप चाहें तो बेलन पे रख के इस तरह से इसको रोल कर सकते हैं और अब इसको इक्वल पोर्शन में डिवाइड कर लेंगे। इसके लिए लोइयाँ आपको थोड़ी सी, जैसे हम रेगुलर पराठे के लिए बनाते हैं ना, उससे थोड़ी सी मोटी लोई रखनी है और इतने आटे में आपके कम से कम छः या फिर सात पराठे बन के आराम से तैयार हो जाएंगे। अगर आप बड़े-बड़े बनाएंगे तो छः बन जाएंगे, अगर आप छोटे-छोटे बना रहे हैं तो सात आठ पराठे आपके आराम से बन जाएंगे। इसी तरह से हम लोइयों को चिकना कर लेंगे और एक लोई लेंगे, इसको इस तरह से सूखे आटे में या फिर मैदा में इस तरह से डिप कर लेंगे और इसको रोटी या पराठे की तरह बेल लेंगे। ध्यान रहे कि आपको इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, हल्का सा बड़ा और मोटा ही बेलना है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसको थोड़ा सा बड़ा और मोटा बेल लिया है। अब ये जो स्टफिंग ठंडी हो गई है ना, ये इसमें डाल देंगे। ध्यान रहे कि स्टफिंग ठंडी होने के बाद ही डालनी है, गरम गरम स्टफिंग आपको इसमें नहीं लगानी है। स्टफिंग को इस तरह से फैला लेंगे, एक चौकोर शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरह से थोड़ी थोड़ी सी पतली करेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, थोड़ा सा आधा इंच की मोटाई रखनी है और इस तरह से चौकोर शेप दे देंगे हम इसको। अब जिस तरह से हम एनवलप फोल्ड करते हैं ना, उस तरह से हम इसको फोल्ड कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से पहले साइड से फोल्ड कर देंगे, फिर इस तरह से अप एंड डाउन साइड से हम इसको फोल्ड कर देंगे और इस तरह से इसको एक इवन शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरह से लॉन्ग शेप दे देंगे। थोड़ा सा मैदा डस्ट कर देंगे इसके ऊपर और नीचे की साइड, दोनों की साइड, और अब इसे हल्का सा इसे लंबाई शेप में ही बेल लेंगे। इसको गोल नहीं बनाना है फ्रेंड्स, इस तरह से इसको बस हल्का हल्का सा बेलना है, बहुत ज़्यादा नहीं बेलना, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना, इसे हल्का सा हमें मोटा ही रखना है। तो बस यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इस तरह से इसको बेल लिया है और ये हमारा एक पराठा बनके तैयार हो चुका है। सेम इसी तरह से हम अपने सारे पराठों को बेल लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इसे बच्चों के टिफ़िन में देना चाहते हैं ना, तो ये जो हमने स्टफिंग बनाई है ना, आप चाहें तो इस स्टफिंग को रात को बना के रख सकते हैं और सुबह फटाफट बस आपको पराठे भरने हैं और बच्चों का टिफ़िन आपका तैयार हो जाएगा। आप चाहें तो आटा भी रात को लगा के रख सकते हैं और स्टफिंग भी रात को रेडी करके रख सकते हैं और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होते हैं और हेल्दी भी होते हैं। तो ये हमारा दूसरा पराठा भी बनके तैयार हो गया है। तो अब चलिए इसे हम सेक लेते हैं। तो सेकने के लिए यहाँ पे मैंने तवा पहले से ही गर्म करके रखा हुआ था। तवा अच्छे से गर्म हो चुका है तो हम इसके ऊपर ये पराठा रख देंगे गरम तवे पे और फ्लेम को हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पे ही हमें ये पराठे को सेकना है। जब एक साइड से पराठा नीचे से सिक जाएगा तो इसे पलट देंगे और इसके ऊपर घी या फिर तेल लगा देंगे। आप चाहें तो घी भी लगा सकते हैं, मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ। तेल लगा के इसकी साइड को चेंज कर देंगे और दूसरी साइड से भी हम इसको इसी तरह से तेल या फिर घी लगा के सेक लेंगे और हल्के हल्के से ब्राउन स्पॉट दोनों तरफ आ जाएं तब तक हम इसको सेक लेंगे जब तक कि ये क्रिस्पी नहीं हो जाता है। देख सकते हैं आप दोनों तरफ से अच्छा सा कलर इस पे आने लग गया है। बस हल्के हाथ से प्रेस करेंगे, ज़्यादा दबाव दबाव देके आपको इसको नहीं प्रेस करना है, नहीं तो स्टफिंग बाहर भी निकल सकती है। तो बस हल्के हल्के हाथ से इसको इस तरह से दबा देंगे और दोनों तरफ से अच्छे से ब्राउन स्पॉट आ जाने तक हम इसको सेक लेंगे। तो ये लीजिए, यहाँ पे ये हमारा एक क्रिस्पी करारा mughlai paratha बनके तैयार हो चुका है। सेम इसी तरह से मैं अपना दूसरा पराठा भी सेक लिया है। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये पराठा। एक बार आप इस पराठे को ज़रूर ट्राई करें। घर में बच्चे हों या बड़े, ये पराठे सभी को बहुत पसंद आएंगे। इसको इस तरह से बीच से कट करके सर्व करें। आप चाहें तो इसे अपनी मनपसंद टमाटो केचप, मेयोनीज या फिर हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप भी एक बार इस मुगलई पराठे को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, उससे मेरे आगे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। Thank you.